मैं प्रिकास्वारांसी से आप सभी लोगों का इलानिक भी दुर्गेश में एक बाई फिर से स्वागत करता हूँ सभी लोग से स्वाइब लाइक करें और अपने सारे मित्रहों में इसको क्रेयर करने क्बाइब जो ही क्लास में चले आंगisked guys सभी लोगं को नमश्कार द्र 27 करतिमां व्हाई अब बिना रुके पच्चार्स प्रशनों को हम लोग यहां पर साल्व करने चल रहे हैं अयुश्मान भव पुणिमा तो सभी लोग एक मिनट में जितने भी लोग का नाम आएगा मैं ले लूँगा उसके बाद फिर नाम नहीं लूँगा क्योंकि तब सीदे से पढ़ाऊंगा पारस भारती आयुशमान भव शवितानंदी जी हैं आयुशमान भव पुणिमा जी आयुशमान भव कल्यार मस्तू दिवीजय भव चर्ण शेश्वे करतिमान भव सभी लोग सेयर कर दे क्लास को और आज चलिए हम लोग सभी लोग हिंदी की 50 बहतरीन प्रशनों पर चर्चा करने वाले हैं तो अब चलिए सबसे पहला कोशन हम लोग तारंब करने चल रहे हैं और अब क्लास इस्टार्ड ठीक है पूजा भी आ गई है चलिए अब क्लास इस्टार्ड अब किवल और कोशन पर चर्चा होगी तो सबसे पहला कोशन आज का जो दिखाई दे रहा है यह कोशन है कि देसांतर में आज कुछ मिक्स टाइप वाले कोशन भी हम ले करके आए हैं मिक्स का मतलब कुछ लोग कर रहे थे किसर जो है कुछ मिक्स वाले भी कोशन करवाएं तो सभी लोग सेयर कर दें अपने सारे ग्रूप में सेयर कर दें अब सेयर करने के बाद में हम लोग क्लास में चले करते हैं सबसे पहला कोशन है देसांतर में कौन सा समास है ध्यान दे लेकिन किवल डेस में न्तर से ही बात है कि एक इस बसरे स्थान तक जाना दे सांतर होता ना ऐसा वाला तो उस वाले अर्थ से अगर आप चलेंगे तो राइट अंसर इसको आप पहुंचेंगे कहां तक सी तक पहुंचोगे और सी ही बिलकुल करेक्ट है नेश कोशन में आप लोग सामने दिखाई दे रहा हुआ भारत में सरवाधिक बोले जाने वाली ध्यान दिजेगा भारत में सरवाधिक बोले जाने वाली भासा कौन सी है हिंदी, संस्कृत, तमेल या फिर उर्दू जिसको ह सब्सक्रब्स सब्सक्राइब करें क्लास में तो भारत न सरवादिक बोली जाने वाली चुन लोके नाम घुलकों बता होगा हिंदी लोयर अगे एक उंपॉर्थन ओक पो बहुत ही important question जो लोग यह बता पाएं बिल्कुल सही कि इसका प्रयाइवाची सब्द क्या है और उसका और भी और भी सरल अर्थ में जो लोग बताएं और ठीक हम उनको देखते हैं फिलाल जो लोग भी करेंगे गलत हिरन करेंगे गलत कुरं करेंगे गलत प्रसंख्या तीन औ होते हैं ठेक इसका होता है मुर्यंदमर्यंद का प्रेयावाची यह है और आप उसको और भी इसके सर प्रियावाची जो कमेंट कर सकें और प्रियावाची आप उसको जरूर दें प्रकट होने के लिए थucharist दिकत है ठीक है camera connect थभी नहीं गफट अभी नहीं है तो अभी दर्सं देने का कोई और यदे दूंगा कुछ मिनट कुछ सिकेंड बाद या लास्ट में दर्सं जरूड दे दूंगा गवड़ाय नहीं थंड बहुत ज्यादा ना इसलिए बहुत ज्यादा सवर कर ठीक है तुछ है । यह लोग कमेंट नहीं कर पा रहे हैं ओपले सबस्क्क्राइब करेंगे जैर फिर एक यह दू मिनट की बाद में कर बाएंगे अर्म होना चाहिए दर्शन मिल जाएगा ठीक .. और यह व्यंजन है, सुवर नहीं है, प्रशस्चन कहा चार का उत्तर, D आना चाहिए, और D बिल्कुल करेक्ट है, ब्यतरिन कोश्चन है, एक ये भी कोश्चन, देखो, समान अगर कोश्चन बन रहा है, तो जल्दिस कर लेते हो, कोश्चन तो बिल्कुल हम आ सकते हैं, ऐसी बात नहीं है, आ जाएंगे, ठीक, बिल्कुल आ जाएंगे, अभी नहीं दिखेंगे, अब देखेंगे, थ्वाट ठंड और कम हो जात, फिर दिखने लगेंगे, रुख का परियावाची सब्द है, विटप, प्रसून, तड़का, हेरंब, अब आप देखो कि किसको कर सकते हो, किसको कर सकते हैं, पादप, विटप, पेड, व्रिक्ष, ये सब जिसके हैं, उसी का है यह रुख, अर्तात, यह क्या हो जाएगा, एक रिखेंगे, अप्रसून, फूल, ओगरे वाले हैं, हेरंब, गणेश जी के नाम को भी कहते हैं, तड़का, आप समझ रहे होंगे, तो कुल मिलाजुला करके बहुत जादे दूर नहीं को चलना है, जो महत्त पूर्ण कोस्टन सीदे सीदे, उस पर हमारा ध्यान रहना चाहिए, कई बार कोस्टन कुछ ऐसे डाल देते हैं, जिसके आपसन में, अगर हम घराइम चलेंगे, तो फिर कोस्टन कम होगा, फिर करपट सब्द का तदभव क्या है, क्या है, तदभव, मैं और भी अनालसिस करूंगा, थोड़े दिन और आप लोग जूरते रहें, बस दिदरी अनालसिस और भी घराइम उतरेंगे, थोड़ा पले रहें आप लोग, ना, आगे देखते हैं, नेश कोस्टन में, करपट सब हो, इत्यादी सब्द में कौन, कौन संदी है, कौन, कौन नहीं, सिद्यादी सब्द में कौन संदी है, इसमें बताओ, इत्यादी सब्द में कौन सी संदी बनेगी, अर्थात इसमें संदी कारे हुआ होगा, तो संदी हुई होगी, कौन सी संदी बनेगी, बिल्कुल सही, ब क्राश होती है चार बजह क्लास है कि उसमें से कर रहे थे वह चार वज़े करें सभेट, आपको, इससे में जवाब करोगे, तो इती में जवाब करोगे, तो इती का E है, जो इसमें E है, यहीं बदल जाता है, इसलिए, इक का यन हो गया, इसका नाम क्या हो गया, इन, तो हो जाए आपका यन संधी, ठीक नेश को सन एक बहुत ही महत्तपून को सज़ां जो कि है मौहावरा और आप लोग इस मौहावरा का अर्थ जरूर बताईए सभी लोग बताईए जो लोग भी नए हैं पुराने हैं सभी लोग क्लास को सेजर करें ठीक है मेरी अगली क्लास चार बज़े सामको होगी जो संस्कृत भासा पे होगा और जो लोग भी अभी तक संस्कित में कोशन किये हैं अब तो मज़े की बात है कि इतने लोग सीटेट में कोशन पेपर प्रस्ट संख्या आठ आखों में गड़ना मुहावरे का अर्थ है क्या मन में खटकना बिलकुल सही राइट एंसर आया कि मन में खटकना आखों में गड़ना बहुत सही यूपी PCS Pre में यह question पूछा गया था सोचे कितना बेतरीन है यह देखो आरो यारो का question भी यह है मैं आपको बता दूँ कि इस session में आपको बहुत सारे question जो टेट में पूछे गए हैं सूपर टेट में question पूछे गए हैं कहीं आपका बीएड में question पूछा गया है इसके साथ ही साथ लेख पाल भरती में जो भी question आते रहते हैं ट्रिपल सी लेबल में आरो यारो इन सबके लेबल में question जो महत्तपून question है वह सब मैं यहां पे लेकर करके आया हूँ आपके सामने अर्थात हिंदी जो सामान हिंदी है उसकी एक ब्यहतरीन काढ़ा मैं आप लोगो को दे रहा हूं आप इसको लेते रहें घोटते रहें मक्खी सब् है कि मक्षिका पर लगाए यह मक्षिका नहीं सही होता है ध्यान देदा यह मक्षिका सही होता है डीग सही होगा आपको याद होगा जम्मा लिखता हूं निर्वक्षिका मक्षिका आडाम अभावह तो वहां पर यहीं मक्षिका प्रयोग करता हूं संस्कृत में जो लोग म सब्सक्राइब करें इस प्रश्ण का काँं साथ नहीं है घ्जान देना तदभावन नहीं है कि असुद्ध तदभव नहीं है दुआरा का तदभव है गिरिष्टी भी तदभव है ठीक तो इसमें से राइट अंसर आए आपका बी और अन्य अन्य आप सब पर भी डीटेल चर्चा होगी हम लोग जब डीटेल और डीटेल चप चलेंगे तब अभी हम लोग क्या करेंगे मैक्सिम क्वेशन कोशन देखो उत्तर ठोको तुरंत वह वाला प्रासस में हम लोग चलना है एकल सब्दकात तदभव सब्द क्या होगा केवल हमको उत्तर सीधे कि एकल सब्दकात तदभव क्या होगा अर्था अकेला को हम लोग क्या करते हैं एकल अकेला हम लोग तदभव में बोल देते हैं तत्सम में हो जाता है एकल अकेला अब यह अकल अकल नहीं होता है अकिल भी नहीं होता है अकेला यह तो दो ऐसे हिंदी में जितने आप तो सामान में अगर रूप से आप पढ़ रहे होंगे उसी से कट कर देंगे कि नहीं यह तो हो ही नहीं सकता जैसे आप इस वाले में देख लिजे त्रीवेंडी सब्द में कौन सा समास है अब दौन तो पक्का है नहीं होगा अब कुछ लोग भावरी में फरसान होंगे कुछ कुछ लोग करमधारे में समास वाला और एक यह वह कन्डिशन बनती है जहां पर एक दिक्कत आताह हैि उसमें लिखा होता है सबसाब कि एक अब्वेग भायाव समास वाले में दिक्कत आती है और एक आती है वह वही समास वाले में जब किसी अन्य का अर्थ देता है तब ठीक है चलिए आगे देखते हैं नेश कोस्टन की और चलेंगे तो यहां पर हो गया दिगू तेरा नंबर के कोस्टन में चलिए देखते ह साथ बताएं कि इसमें से कौन सा समास नहीं है ठेक क्योंकि वह देखने से लगता है कि कर्मकारक लिखा यहां पर लोग जल्दी से पढ़ लेते हैं जल्दवाजी में पढ़ लेते हैं कर्मधार है क्या पढ़ लेते हैं कर्मधार है और लिखा क्या क्या लिखा है कर्मकारक समास तो क्या होजा अगर आइट है सर एक कर्मकारक समास कोई समास नहीं होता है इसलिए यह वाला समास नहीं है अब्व्यभाव द्वांदु समास बहुत ही वो सब सभी के सभी सभी सई थे प्रश्च संख्या 14 में अगर हम बात करें निमलिखित सब्दों में किसकी वरतनी सुद्ध है उसको आप बताईए पन्यास प्रत्यूपकार्ट दुरावस्था कैलाश जो सुद्ध रूप से लिखा गया आप उसको बताईएगा ठीक उसको आप बताईएगा हमारे सांथ में सभी लोगों का उत्तर करेक्ट आ रहा है बिल्कुल सही पिछले वाले का उत्तर भी सभी लोग कर्मकारक की कहें ठीक है हाँ बिल्कुल चील कवगों की नहीं गाया हो नहीं ठीक है बिल्कुल ताकि एक दम उत्तर दिखाई दे सीधे उत्तर तक पहुंचे आपका ध्यान जो है कहीं और न पहुंचे जैसे इस प्रश्ण के उत्तर में अगर हम बात करें तो यहीं पर सभी लोग समझ जाएंगे गलत है दूरावस्था यह भी नहीं से यह कैलाश में नहीं सन्यास और ध्यान देना यहीं वाला जो यह सन्यास तो यह विंदी भी होना चाहिए कि यहां पर नौ भी होना चाहिए तो इस बात को ध्यान देना एक करेक्ट हो गया आपका ठीक एक यह भी कोस्टन है यह बताओ संध विच्छेट आप लोग बोले सर थोड़ा मिक्स टाइप भी कोस्टन लाइए कुछ और भी कोस्टन मतलब मिक्स रहे तो मैं सोच जो लोग मनुरत पड़े होंगे उनको पता होगा कि मनूरत में किस तर्के से संधी कार्ये होता है और हमार साथ में अगर आप विशर्क संदी पढ़े होंगे, सभी लोग बहुत थोड़े में विशर्क संदी पढ़ाते हैं, बढ़ हम पूरी विशर्क संदी बताएं है, मुझे याद है, ठीक, बिलकुल उत्तर देखो, बस उत्तर सिधे दिखाए देना चाहिए, कि कहां उत्तर पहुंचा, क्या इसका प्राइट एंसर आएगा, पढ़ते ही बताओ कि गवराव का विलों में क्या होगा, आपके दिमाग में तुर्ण तरहां चाहिए, गवरत्व लगुत्व, ऐसा होना चाहिए, तो गवराव है, और गवराव का तब क्या हो जाएगा, लाघव, ठीक, गूरु का क्या होता है गूरु का क्या होता है, गूरु माने बढ़ा, लाघव मतलब, छोटा, अगर कहें गूरुता, तो कहेंगे लाघवुत्व, कहें गवराव, तो क्या बन जाएगा, लाघव, ठीक, तो आप उस तरके से आप जो संग्याव पढ़े होंगे, कौन संग्या बनती है, नित्रस इसको पढ़े होंग है कि किसरें असकी से बना याता है कि ठेक है से सब्सक्राइब लाइन निम्हे लिख्शत में गलास के लिखिश में जताै और संस्कृत में जलदी बताओ आप लोग अगर ध्यान से सुनेंगे तो सारे उत्तर करेट करके आओगे तारे उत्तर सही करोगे बस ध्यान से सुनो ध्यान से जो बता रहे हैं सुनो कि समास में ध्यान देना जब हम समास विग्रह करते हैं तो दो उसमें पद आते हैं एक होता है पूरोपद एक होता है उत्तरपद अगर पूरोपद का अर्थप्रधान हो तो अ सब्सक्राइब करोगे सि द्वंदो समास होगा आगे कोशन और है जो कई बार कोशन ऐसा आता रहता है बहुत बहुत बढ़ी सब्सक्राइब किसी इसे समास में प्रत्वापद संख्यावाची तथा अंतिम पद कोई संग्या हो बताओ तो वह कौन सा होगा कि चलिए ठीक है और सभी लोग जो है लखनावु चलने वाले धरने में सामिल हो जाएएगा पक्काय आ जाएगा नहीं नाम नहीं बोलेंगे ठीक अभी किसी का नाम नहीं बोलेंगे क्लास क्लास में नाम बोलेंगे किस समास में प्रथम पद संख्या वाची हो जाता है ठीक तो हो गया दिगु समास चलो नेश्ट कोस्टन के और चलते हैं फिर से हिंदी एक समाने हिंदी से कोस्टन है जो बहुत ही अलाइटेड बहुत महत पूर्ण यहां लिखे तो हमके वह लेकबार है लेकिन ऐसा कोई परिच्छा नहीं होगा जहां हिंदी का पेपर बना हो और उसमें यह कोश्टन ना आया हो ठेक यह कोश्टन ना आया हो और ऐसा कोई बच्चा नहीं होगा जो पहली बार इसको गलत ना किया हो ओ गलत करता ही करता है तो निलकित तब्दों में से कौन सा उत्तर करें हमको मालूम है कि आप लोग इसका उत्तर बिल्कुल करेक्ट करके आओगे ठीक है नारास्ति रिलास्त में बता देते हैं ठीक है जो भी है जो भी है ब्यत्रीन क्वेश्चन है इसमें एक ध्यान देना इसका उत्तर क्या रहा है कवी इत्तरी यह सुद्ध है सभी भ्याँ से समझना यह कोशन बहुत बार आया है बहुत बार ऐसा घ्राएन यह चुल र्पार आए होगी अगर लग में में बदल जाता है तो क्या हो जाएगा उल धन आसर यहां देखो नहीं होगा ल ल नहीं होगा तो वन जो है ल वन में बदला है आपसन क्या हो जाएगा इसका एंसर क्या हो जाएगा इसका सही जो एंसर आएगा वह आएगा उत्धन लासर उल लासर थेक है तो एक किसका हो जाएगा उत्तर दी तोरली संदी होता है जो लोग तो नहीं जानते होंगे उनको थ्वास मैं जरूर बता दिया ठेक बिलकुल राइट है सर सभी लोग डी कर रहे हैं कुछ लोग नहीं कोई नहीं किया पेपर में गलत हो जाता है बस हाँ बिलकुल बस यहीं दो चार दिन का जो भी होगा धरना फरना सब यहीं दो चार दिन में आप लोग जो प्राप्त कर लोगे कर लोगे उसके बाद में फिर बड़ा स्लो हो जाएगा इसी तही जानते हैं सत्रह हजार अठारह हजार बीस हजार आएगा न उसमें कम लोग सफरेंगे अगर यह 97000 वरती अगर आ जाती है तो आप मानके चले सबका उध्धार हो जाएगा बहुत सरे में मैंनत कर दिये तो हो गया हो जाएगा हिंदी की आधी जननी है हिंदी कहां से आया है बस दो तिन दिन तक है उसके बाद आचार संगता लगी जाएगा और उसे बारत तरह तक क्या सपास लगने कुमिद है आज साथ कोई बैठा कोने वाली है ऐसा सुनने में आया है खोत्ता हैं स्ट्रीच निश्क को सब्सक्राइब किससे विक्सित है गुजराईब देखा ऑई वह था टचिट में पूशा इंद्टर प्रदेश की परिछ्छ्चा उत्तर प्रदेश में दो लिएग पाल क। उत्तर प्रदेश में दो इसलिए इसलिए आप लोग इस को सर्म को जरूर देखिए ठीक है बहुत सहीप ठीक है छलो देखते हैं नेश को समग है इसमें पहले उत्तर बता दो तब चलें आगे इसमें बताओ गुजरातिक किसे से विक्सित है सौर सेनी से विक्सित है किस से सौर सेनी से ए जब हिस्ट्री आप पढ़ोगे इसकी हिंदी की ठीक हिंदी की जो इतियास पढ़ोगे इसमें आपको दिखाई देगा और पूरी-पूरी एक क्रम बताया जाएगा ठीक डीटेल वाले में अभी आप के वाला चैनलष्वाटिधोन जोड़ागा अमें परिष्वा कंष्छ्छ हो ऑगें जब उसनियलगेenteस हो दो चान्सा करते हो दो टोकिस्ट वाकूंब्स संधिघ कंद बटां से में इसमें परिमार्षी देवार्षी कि य कि अच्छ मेंचा पांच में बाद आओगे चलो ठीक है संस्कृत में जरूर रहना तो महर सी सब्द में कौन सी संदी है अच्छा संस्कृत की जो TGT वाली क्लास है उसकी प्रारम करने जा रहे हैं और अभी उसकी डेट अभी नहीं गोसित करेंगे लेकिन संस्कृत की TGT वालों को जो होती है उसका प्रैक्टिस के वाल कि जरूर दे दूँ तो प्रैस्ट संख्या 24 उत्तर क्या बनेगा महरसी ब्रहमरसी देवरसी अर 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 बने तो क्या हो जाए गुण हो जाए क्योंकि हम संस्कृत में ही पढ़ाय थे कि आ ए और ओ की गुण संग्या होती है यह अर और अल के रूप में दिख चाही देता है ठीक तो यहां पर यह गुण हो जाएगा जहां वह हिंदी संस्कृत से थोड़ी बहुत अलग रहेगी या उसमें उतका बात नहीं आता है उसको हम अलग से बात कर लेंगे जो ही कोशन हमारे सामने आएगा दिमाग पर तुरंत आएगा मैं बता दूंगा कि यहां पर अलग है वहां पर अलग कुछ दिख रहा है ठीक है अब सभी मैं क्या बोल रहा हूं मैं आप लोग कहें डर रहे हो हां चलिए आगे देखते हैं तो पढ़ नहीं रहे हो पढ़ो आप लोग हम तो पढ़ाई रहे हैं अध्यक्ष वह अधिस्ठाता में उपसर्ग ह ठीक लगा आप लोग पवाद नहीं है कर्म कीजे जो सिक्षामित्र पाइगा उनको जागना पड़ेगा उठना पड़ेगा तब तो हो पाएंगे दरवाइज फिर भाई अभी बुरा लग रहा होगा बाद में नहीं नहीं हो पाएंगे तो अगर अच्छा लगेगा तो आप लोगों को थेक बड़ियां से समझ लिजिए अगर वह समझ नहीं हो होना है तो होता उसी को जो मेनत करता है यह सोची एक जी सरके से सोय रहें तो नहीं हो पाएगा जब उसमें नहीं होगा तो फिर सोने से नहीं होगा बल्दली यह पर पूरा हाँ आगे देखते हैं जो हम इतना जो अभी तक हम देख पाएं वहीं जो केवल बच्चे कर लेंगे कुछ नहीं बस संख्या बढ़ा रहे हैं कुछ हो ही नहीं रहा है उनका हुआ की कियो बढ़ से सब बन लाते हैं कशोंदियोमोग recommend ुद्रेय दिज़ूरेatin में रहता है अब हीरहर हो्से दूसरे के सहारे और सारा हर जाता है तो यह लूंज करके गिर जाता है ठीक ओस टाइप के व्यक्ति हो जाते हैं फिर लमेर से लाइमर बनाया हुए अलग बात है लेकिन उसब्द है कलेजे पर साप लोटना मुहावरे का अर्थ है क्या इसको बताओ कि कलेजे पर साप लेटना लोटना ठीक साथ नहीं लेट जल्दी से आ जाईए ठीक है आगे चलते हैं तो चलिए नेक्स क्वेस्टन को हम लोग देखते हैं कलेजे पर साप लोटना प्रससंख्या 26 उत्तर क्या बनेगा उत्तर क्या बनेगा इर्ष्या से जल उठना इर्ष्या से जल उठना यहीं क्या होता है सुध्या सुध्य Penis कौण सी वर्तनी मिंफ्य सही है उसको आप ध्यान से देखो 27 में उत्तर क्या करोगे है यह नहीं होता है और यहां दिर्ग वेला होता है यहां दोनों तीछ वन मैंँ होते हैं बड़ा ध्यान से बताएन पहले किया था कि चील कवव की तरग्दम ध्यान होना चाहिए तो बिल्कुल आपका उस पर ध्यान होना चाहिए तब तो समझ पाऊगे दरवाइज नहीं सुद्ध वर्तनी वाला सब्द है सुद्ध वर्तनी से कुछ क्वेश्ण लिएगयाँ पांसाथ ठेक सुद्ध वर्तनी वाले इसको पकड़िए अप ठीक है सुद्ध वर्तनी वाले लिए अ है उज्वल वेमनस्यता कवित्री प्रमारिक उभी आया था पीछे तो गलत है आप अब यहां पर सुद्ध वर्तनी वाले में कि एक और सुस्पेंजन आ गया है प्रमाडिक कैसे लहता है जी प्रमाडिक और या उजुष्फवल भी थही है प्रमाडिक क्या लिखे प्रमाडिक यह थार्थ वाला जो होता है इसमें इसमें को किजो हम upset करते रहा है प्रमानिक कर दे ठीख है कभी कभी और कैंठ छफा होता है तो गलत हो जाता है प्रमाणिक को और क्या रहे है प्रमाणिक का क्या सुध्ध बनेगा कोई ऊप्रामाणिक उसमें हालां कि छपा रहे ठीक इस वाले पर नहीं और प्रमानिक के लिए आप एकदम इग्जेक्ट जो होगा आप लोग अगर कुछ और जानते हैं तो जो बताइएगा वहां पे हिंदी है संसीत वाले से हिंदी भी चपवार हैं सही चापेगा सब कुछ सही हो जाएगा जब पहली बार स्लाइड आता हैं बहुत सही प्रमानिक चलो अब वह हुई सही है प्रमानिक नहीं प्रामारी के अदय को आप डिमाघ पर को कुछ उल्जन दूसरा सब्सक्रान लोग लागते रहते हो ना तो इसम्यन बात जो है दिमाघ से उतर जाता है बिलकुल सही है हाँ हाँ विल्कुल विल्कुल हाँ नेश कोश्चन चलो देख लेते हैं कि हिंदी भासा का जन्म हुआ अब भरंस से लौकिक सांस्कित से पाली प्राकृत से या फिरिस से तो निम्लिक्षित कोश्चन जो यहां पर आपके समय जो कोश्चन दिये गए हैं थोड़ा इसको सभी लोग इस पर उत्तर कर सकते हैं और जो लोग उत्तर करेंगे इधर उधर भी करेंगे तो उनका नाराण फिर तो हिंदी भासा का जो जन्म हुआ उसको आप एक एक लाइन से अगर आप समझेंगे तो बिल्कुल किलियर तक पहुँच पाएंगे कि हाँ यह हिंदी भासा का जन्म कैसे हुआ सबको पता होगा कि हिंदी की आदिजननी जो है क्या है वो आदिजननी तो आदिजननी तो संस्कृत हो गई हिंदी की आदिजननी संस्कृत है संस्कृत पाली प्राकृत भासा से होते हुए अपवरंस तक पहुंचती है और फिर अपवरंस अवहट से आगे चलते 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 फिर प्राचीन हिंदी फिर उसके बाद प्रारंविक हिंदी यहां तक आती है तो जो यहां पर उत्तर दिया जाएगा ओ अपभरंस को ही दिया जाएगा ठेक जो लोकिक संस्कृत पाली प्राकृत बैदिक इन बता तो रहे हैं कि जो संस्कृत है ना संस्कृत से उत्पन होती संस्क्र competition पाली प्रक्रित और अवर्न्स की को माना गया ठाइएlli धियांद यहां पर किसको माना गया अब ब्रक्राण्स को दे कर करके आप लोगों का उत्तर यहां पर देने की कोशिश किया ध्यान समझेगा संस्कृत उसके बाद पाली उसके बाद संस्कृत, पाली, पाली के बाद में, प्राकृत, प्राकृत के बाद में, अपभरांस, अपभरांस के बाद में, अवहट, अवहट के बाद में, प्रारचीन हिंदी, फिर प्रारमवेक हिंदी, जो अभी आ रही है, तो हिंदी को अगर देखें, तो वह अपभरांस से आई है ठीक तो ए वाले को क्रेक्ट किया गया है और ये बी-सी-डी सब इसके पूरवज में तो है ही लेकिन अब भरन से ही हुआ है तो यहां से लेंगे इसका उत्तर बताओ क्या होगा इस प्रश्ण का उत्तर बताओ हाँ यह हरियांटेट में आ भी चुका है जब हिंदी की जननी पूछी जाय तो आप बिल्कुल वहां पे जायें है कि हो संस्कृती है आधी जननी आधी मदब बहुत प्रारंब में है तो हिंदी संस्कृत में जो है और हिंदी में क्या मान लिया गया थोड़ा इसको देख लेते हैं हिंदी में इसको नहीं माना गया है पहली बात लरी वाले को नहीं माना गया है औ माना गया है इसके सांथ आ ए के सांथ में दिर्ग ई उ के सांथ में दिर्ग उ इसी के बाद आ जाता है री माने औ आ ई ई उ फिर री यह एक लवता अकेला ही रहेगा एक बाद ध्यान दीजिएगा यह दिर्ग री या इसा री के बाद फाम में यहां पर नहीं लिया जाता ह तो यहां से आते हुए ऐसे फिर यहां फिर यहां फिर यहां उसके बाद a i o o यहीं आपके हैं तो एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस और एक इग्यारा यहीं 11 माने गए है कौन कौन माने गए है कई बार कोशन ने बनता है कि ए बताओ री की position क्या है हम ऐसा देखे हैं कि PGT में जब interview चल रही थी ना तो उसमें भी कोशन पूछा गया था कि ए बताओ कि री हिंदी वन वाला में री का स्थान कहां है तो री अगर आप देखोगे स्वरों में है किसके किसके बीच में है तो आप लिखने के लिए बोला गया था तो आ, आ, इ, इ, उ, उ, यही पर आता है री फिर ए, आ, ओ, ओ, आ, ऐसे चलता है यह चलता है ए, आ, ओ, आ, अगर इधर दिख नहीं रहा है तो हम नीचे लिख देते हैं अगर यहीं कोश्चन संस्कृत में जब आता है अगर पूछें आए हिंदी में किस के बाद आता है ए के बाद आता है आए के बाद क्याता है, ओ आता है अगर संस्कृत में पूछा जाता है तो संस्कृत में थोड़ा अलग है संस्क्रित में थोड़ा अलग कैसे है मैं यहाँ पर बता देता हूँ संस्क्रित में पहले आता है फिर ई उ री लरी ए ओ आ ओ इस बात को ध्यान देना otherwise गलत करोगे ठीक इस बात को विशेश ध्यान देना कौन किसके बाद आता है नहीं तो गलत पक्का होगा ठीक आईगा समझ में जो 9 है वो संस्क्रित में है हिंदी में 11 ठीक मैं दोनों बात बता दिया है 9 जो है संस्क्रित में 9 स्वर 33 व्यंजन विणही में जीव करे मनुरंजन ठीक है और हमारे यहाँ जो है यहाँ पर संस्क्रित में जो है 9 हो गए और हिंदी में आप जो पढ़ रहे हो तो हिंदी में इसकी संख्या कितनी आ जा रही है यह 11 आ रही है यह हिंदी में आ रही है ठीक है हिंदी में चले आगे देखते हैं जिन सब्दों के अंत में और आता है उन्हें क्या कहते हैं पता है हम लोग नर्मली इसको को कह देते हैं खो को अच्छर है इसका मतलब यह चालमसा वन्सहां परयोग करते हैं को लिखो खर लिखो हलन्त बहुत कम लगाते हैं हिंदी में उसे लीख करके बता रहे आए-गह तो ए भी देखने को मिलता है बहुत थोड़ा सबस एक रिलेसन के हिंदी से हो जाएगा और जिसके आता वह अकारांत होते हैं क्या होते हैं Akaranth, A-Paranth होने वाले Akaranth, ऐसे E-Paranth होगा, Ukranth का U-Paranth होगा, इस तरिके से बढ़ेगा, next question देखना, Sanskrit Upsorg Yukt सब्द नहीं है, किसमय संस्क्र potrzeb वाली उपसरग नहीं लगा है, आपको पता होगा, कि हिंदी में जो उपसर्ग हैं, वो संस्कृत से अधिक हैं, इसमें कुछ अर्भी, फार्सी, उर्दू, ऐसे भी हिंदी में आ जाये हैं, लेकिन हमारे संस्कृत में क्यों बाइस उपसर्ग हैं, जैसे बे सहारा, बे जान, बे इमान, एस सब आपको हिंदी में तो देखने को देखने को नहीं मिलेंगे संस्क्रित में बेजान स्थी संस्क्रित में किसे वह huggingारे हैं। कि यह वह सार हैν कब आपको याद है तो आपका काम बन जाएगा बहुत सारा वहीं आता है कैसे कि बोलो प्रापराया पसमनी यानु अवनिस निरदुस दुरवी आंग अधियति अभी प्रति देखो अंग अप अनु यह सब संस्कृत के हैं लाचार में नहीं है लाचार में यह संस्कृत वाला उपसर्गिस में नहीं है ठीक ब 21 भासा परिवार का है यह most important question है कई बार एक कोस्षन आ चुका है 21 भासा परिवार का सब्द है हिंदी किस भासा परिवार की भासा है भारोपिय द्रमड याश्टरी के अतिभ्वत किस भासा परिवार में किना गया है आप लोग जरूर बताएं आपको पता होगा भारत में बो दो जो बोलने वालों का ब्रत्यात है वो फारोपिय तीहत्तर प्रत्यात लोग भारोपिय बोलते हैं कितना 30 प्रतिसक लोग बाडोंते हैं 25 मुद्वचिस जो भर द्रहीड बोलते हैं और आंश्टर की one point three परसेंट लोग बोलते हैं और 0.7 परसेंट चीनी तिब्वती बोलते हैं भारोपीय है क्या है किस परिवार का है हिंदी भासा किस परिवार के हाँ भारोपीय का है ध्यान देना इसी तरीके से अगर आप देखो सोर सेनी जो भी गुजराती वला बताये थे मागधी अर्ध परती जो यहां पर आपके सामने दिये गए यहीं चार है इसी चार के बाद में आप आगे पढ़ते चलोगे पढ़ते चलोगे सबसे बड़ा भासा परिवार भारोपीय है तिहत्तर प्रतिसत लोग इसको जो है बोलते हैं ठीक आगे देखते हैं नेश कुस्च्चन को के ब क्लास में पढ़ाने के लिए क्या सोचोगे कि बच्चा आपका सम्मान करें अकांचाएं तो बहुत रहती हैं लेकिन सोचो तुम से जो है रोड से मिलने के बाद में तुमको पूछेगा भी नहीं कैसा लगे कैसा महसूस होगा अरे हम लोग गुरुजन होते थे क्या बात ह गजबय गजव्यक्ति हैं माने लाइक से अर नहीं कर सकते हो तुम लोग सोचो और क्या कर सकते हो जूठाई लेना जूठाई देना जूठाई गाल और जूठ चबएना हिंदी सब्दकोश में का के बाद कौन सा आता है छो आता है मैं बताया था कि कधनस ऐसे कर दोगे तो चब बन जागा अगर इसको और भी कर दें तो यह हवाला ऐसे रहेगा थेख तो का के बाद में यह चो वाली आ जाती है दोवनी इसी के नीचीछ ना ना कि सब्दकोश में चो कहां मिलेगा तो का के बाद ही मिलेगा यह वैदरीन कोश्चन है ठेक आगे देखते हैं यह पुछा था कि यह सोधा का संद्विच्छेद क्या होगा यह वाला होगा यह वाला यह वाला यह वाला यह वाला यह दोनों तो है तो आता है कि इसमें कौन से संधी है तो यहां पर जब संधी पूछा आता है तो लोग यहीं गलत कर बैठते हैं फिलाल यहां पर हम कोशन पूछ रहें अक्छाणी का संधी छेद करिए राइट एंसर इसका आएगा अक्छधान उही नहीं अक्छाणी और यहां पर औ है और इसके मिलने से बनना चाहिए था ओ लेकिन ओ न अबन करके क्या बना है ओ ठीक इसके लिए अलग नियम है इसलिए लोग सोचते हैं कि इसमें गुण बन जाएगा लेकिन गुण होता नहीं है बृद्धी बन गयी यहां से ठीक अक्छाणी अक्छधान उही नहीं यहां पर ह संख्या 36 उत्तर आएगा इसका बी यह संस्कृत के दिश्ट से भी बहुत इंपॉर्टेंट है इसको एक दम दिमाग में ठूश ठूश के बर लेना अच्छे से ठीक आगे देखते हैं आप घैसे लोग आप करोगे गुरु जी के सांत मिं और कर साहिन होगा लाइक करो, विश्बी करोंगे, तो गुरुजी का नाम हो जाएगा, गुरुजी का विडियो वारल हो जाएगा, गुरू जी बहूत सारा पैसा ुलूट लेंगे कमा अरे बाप रेंगे, लूट में, कमाने वह, ऐसी ऐसी विचार जब लेकिन एक कई जगहों पर 25 पर चर्चा करेंगे और हमारे यहां संस्क्रित में भी कादयों मावसाना इस परसा से 25 ही बताए गए हैं तो राइट एंसर आप क्या करोगे 25 करो ठीक आगे देखते हैं और पिछले बार कई बार एक्जाम होया नहीं आफसन तक नहीं चेंज होता है वहीं आफसन के साथ एक्जाम में आता है क्वेश्चन कौन सा रात्री का पर्याइवाची नहीं है रात्री का पर्याइवाची है नहीं आप अभी बैठ के पढ़िए हैं गुम्राह कर रहे हैं आ अब देको रजनी बीती विभावरी जागरी रात्री वालाना चैणी सिर्फिर से पानी गुजर जाना मुहा रे का अर्थ क्या ώगा गहरे पानी मने स्थान पर या सहनसिल्था के सीमा तूट जाना या फिर अच् chy प्रकार से सिadia ना या डूबने से बच जाना तो इस प्रश्ण का उत्तर आप लोगका बनेगा सुन सिल्था की सीमा तूड जाना सिर्शे पाने गुजर गया मनें सीमा लुजर गयाSP तो यहां पर मैं लाश से चेक किया और दो पही एंसर मिल गया था तो मैं चेक नहीं किया आगे फिर और उसको छोड़ा कि इसको चोड़ो आगे देख लेते हैं फिर मैं बताया कि दन्त है तो नहीं आएगा इसी दोनों में से और मैं था को लगा के जल्दी से निकल गया महाप्राण में चुकि अगर हम लिखें तो यहां देखो ए अलपप्राण ए महाप्राण यहां अलपप्राण हो जाएगा ओर मैं इसलेगा जो है महाप्राण था निकला बता जबन के चल गया और सक चेक नहीं जुरुत ने जब इसले आंसर मिल गया तो लेकिन बात यहां पर आ गई कि अगर हम घोस और अघोस को देखेएं, तो थ घोस तो रहे नहीं. तो खैसे घोस होगा? इस पर शफटो है, पक्का है. मैं अगोस करिए, कैसे? आप देखिए, दो कुछन थाभी:" अभी हमको कुछे करने दिए जब ये क्या है?" ठीक तबहाया को रता है, देखिए एक होता है खर प्रत्याहार का एक होता है हस प्रत्याहार का वर्ण तो वर्गों के पहले दूसरे वर्ण इसमें आते हैं तो यह क्या होते हैं अघोस होते हैं फिर क्या होता है और यहां पर यहां तो अघोस है इसका मतलब यहां पर और टाइप करिए या या फिर आपका यह सरवर हो सकता है कि छो की जगहे आप दो कर दीजिए तब इस वाले बाट करेंगे तो यह आपका दंत्य को जाए गा का महाप्राण हो जाएगा आपका घोस भी हो जाएगा यह आपका चल गया इस पर सभी था यह भी था इस पर ध्यान समय रूप करके नहीं चेक किया और एक व्यक्ति ने कोई श्रिमान जी थे जो हमको कमेंट करके फिर वीडियो के नीचे बताई एक सरे कैसे घोस में था नहीं तो यह कैसे घोस हो गया तो फिर मैं समझ गया कि यहां पे कुछ सबीकिशिरयर है फिर मैं चेक किया उसको और मैं बोला था कि अगले दिन क्लास में इसको बताउंगा कल क्लास नहीं आज क्लास होई तो आज मैं डिसकस कर दिया किसी को अगर अभी कोई प्राबल्लम है इसमें तो बोल सकते हो आप लोग वीज़िश कैसे बना रहे वीक्ते नहीं है यह यह महाप्राण कैसे हो सकता है तो अलपा-प्राण में होगया तभी नहीं हो पायेगा भीभी नहीं है स्थी तो यहां पर अगोस कर ली जिए गार अगर यहां गोस करना है तो यहां पर धोख धन उस वाला यह धोख कर लिएगा तब सभी हो जाएगा। है दो बाते हैं है अगर निखेंगे तो आप को सब्राइब कर लिजिए गारे अगर यहां पर घोस कर रहे हैं तो यहांपे दों कर लिए तब सभी जाएगा है है कामन मिले जो भी मिले एक कुसन इसी का यहाँ हाँ कुसन यहां और यहां mac चेक करेंगे कि ओष्ठ कैसे करेंगे ओष्ठ में आप कैसे करोगे ऊष्ठ वालत उपु पधमानियानाम उष्ठ वाले इसमें आएंगे पर वह कौन है इसको और चेक कर लो पता नहीं कि अब हम तो लगा करके निकल चलेंगे क्योंकि यह तो आल्रेड़ी उष्ठ है लहीं तो पक्का ही कि और ओष्ठ नहीं है तो हम बहुत लगा देंगे आग्या हम करते हैं लेकिन उस दीन के बाद हम उताव हम सई है यह अलपप्राण महाप्राण भाप्राण है बिल्कुल सही, फी सही, घोष में चुकी यह होड़ा है यसलिए घोष भी होगा सही है, इस पर समय सही है, अक्सर करके हम लाच्ट से चेक करतें निकल जाते है, तो कोश्यम में कोई जान बूच के खुरापात न किया गया हो, तो सब दिक्कत होती तो ध्र तो था नहीं तो इसलिए उसको चेक किये कट से निकल चले हम होता तो छेक भी करते ध्यान से अगर द्रब युठा तो चेक करना पड़ता क्योंकि तब दो वण मिल रहते तो दो वण पर फिर चेक करना पड़ता आगे चलते हैं करना पड़ता है सब हिंदुस्तानी बोली का नाम किस ने दिया था धन्यवाद धन्यवाद चार बज़े होगा चार बज़े संस्क्रित क्लास होगी चार बज़े संस्क्रित क्लास चार बज़े लाइब होगी आप सबी लोग संस्क्रित क्लास में चार वजेला इफ जरूर आईएगा, बेटरिंग क्लास होती है, मज्यदार, तो हिंदुस्तानी बोली का नाम, किसे ने दिया था, सोचो, जो दिया हो वेचारा बगाया गए, इसको अंग्रेज दिये थे, हिंदुस्तानी, ठीक, किसी को बोलते तो हिंदुस्तानी, तो इसलि करने हो, इसको संग का उत्तर बता तो बहुत अच्छा कोस्चान है, बहुत अच्छा कोस्चान, च्छोवण क city बना है, इससे बना है, त्रो और जियृंग और स्रो, इनको भी अच्छे से, दिमांग में बैठा लेना, किससे बना है, कमेंट करकि बदाओ, जो लोग देख उस बात है कि राक्षस और दानो, यह दोनों राक्षस हैं, इसका तो राकषस होता है , तो भूसुर्वच बच गये, इसके हैं क्या होता है ब्रामण को कहा जाता है एकसर मानस में ऐसा एक लाइन है भूसुर मानसु जो हाँ पर बात कहता है ब्रामण के मानस की बात आती है को हाँ पर राजा चंद्रभान को प्रताफ भान कथात उसमें लिखा गया है कभी-कभी कुछ पढ़े रहो तो याद आ जाता है तो यह क्या ह कभी-कभी ऐसा भी आ या जता है कि तीनों में से जो अलग मिले पकड़ में आ जाता है कि नाW assign q Taliy K भू पूसा जाया सै जां कि हुंत का चलता है रातर में चलता है टुरगे सर लेते हैं कलास Bitcoin जितने भी नागरिक सास अल्टी पॉल्टी सब तर लेते हैं स्रिष्टी सब्द का स्रिष्टी का विलोम सब्द है एक साड़े नौ बजे साथ डेली होती है साम को भी क्लास होती है सरकी उसको आप देख लिजेगा टेली ग्राम जो होगा ए-learning विदुर गेश्ट टेली ग्रा हो जाएगा ते इसका राइट है क्या हो जाएगा संस्क्रित का एक सब्द कई भार हम लोग करते हैं इपसित सब्द का विलोम यドματα होगा कि हां कहें नहीं लगेगा हुसुद माने शहासुद क्या हबात है ठेक है तो आगे देखिये इसमें बताईए इपसित माने चाहने कर्फमजिस को सबसे दर कर तुरिसित तमाम कर चाहना होता है तो उपसित कर जब संग्या पढ़ते हैं उसमें आता है नाराण स्री हरी और सब गलत हैं नेस को संदेखते हैं चार पांच को संद और प्रणीं को चार विलोम सब्द है बता विलोम सब्द को यह कभी एक वज़े से चल रहा है और फिर यह कभी चलेगा सामको चार वज़े से ठीक है रात में चलती है साड़े नौ बजे क्यों रात में होता है इसलिए बहुत को हम ध्यान देपाते हैं तो आप लोग उसको जरूर देखते चलें ठीक है इस चलिए प्रशें स्रक्या साअँ आप लोग क्या कर रहे हो साचर वीलों क्या हो जाएगा साचर एक तरह से जुड़ाओ के अर्थ नहिंग ऑलगाव क्या हो जाएगा षाट अर्समें डूर अर्ष्ट में ने होते हैं अलगाव से मतलब अस्वयोग नहीं दिनियोग नहीं अलगाव करिए इसमें कभी कभी ऐसा ऐसा आपसंद देता है जिसको अरेश्ट में चल करके उत्तर करना प्रसाचरे का अलगाव करिए चलि इसका विलों बताई विराट वह बहुत बढ़ा विराट का क्या हो जाएगा तालीस में विराट बहुत बढ़ा च्छोटा पन नहीं यह देखो यहां बचपन च्छोटा पन इस तरह के सब तो पन बनाया गया यह वाला नहीं है झाल चुद्र बहुत छोटा यह विराट बहुत बढ़ा छुद्र शुटा है क्या करता है यह को कि आप तो बहान राजा है मैं तो एक छुद्र में जानते हैं जोंचित वाले में आता है संस्क्रित वाले में आएगा वहीं आपका पक्का करेक्ट है आहुत का विलोम बताईए एक सभा आहुत किया तो फिर आहुत करने का क्या हो जाएगा अनाहुत कर दीजिए क्योंकि इसमें हुत अनहुत अपहुत दिया है तो अनाहुत कर दीजिए बुलाएगे तो अनाहुत क बता दीजे फिर चले आगे देखते हैं वा क्या वात है इस कोश्चन का उत्तर आप सभी लोग बताएंगे अब बता करकर के अपने अपने हाँ प्रस्थान करेंगे जै जै जैकारा लगाते हुए हर-हर महादेव का ठेक नवश्वारतां तिसव्यंजना इन्ही में जीवकरे मनुरंजना संस्किती क्लास एक बज़े से किया जाए अभी बहुत सारा मैसेज आ था सर उसको टाइम थ्वास आगे बढ़ा दिये क्योंकि बहुत सारे लोग कोचिंग अरे कहीं जाते हैं तो घर से बाहर रते हैं तो पढ़ नहीं पाते हैं लाइव में तो देखते हैं जैसा आप चैट होता है यह बहुत कम देखपाते हैं इसको कम ध्यान में दिया जाता है इसमें बस पढ़ाते वक्त में द्यान में आता है अगर आपको उसमें बदलाओ चाहिए तो आप लोग जब क्लास ओर हो जाया मेंROसमें तो इतने लोग message करेंगे और हमारे वाले करोंगे तभी पत्ता चल पाएगा हमारे वीडियो में जो संस्कृत की पढ़ाई गई यह भी पढ़ाई गई उसमें जाकर करके उसमें आप class में आप डालो कि या कितने बज़ होगा ठेक उसमें जाकर के कमेंट करना पड़ेगा कि सर यह वाली क्लास इतने बज़ यह वाली क्लास इतने बज़ तब वो देखा जाता है या फिर कोई रेटिंग दिया जाता है तो उसी में जाकर के दिया जाता है ऐसे लाइब चैट में तो बहुत सारा कर दोगे तो इतना नहीं दिखता है। तो जिसको भी टाइम चेंज करना वगा सभी लोग मैक्सिमम लोग मैसेश करेंगे चैट करेंगे ठीक वीडियोग नीचे जाकर करके चैट नहीं क्या बहुत था है है और जब वदो antes करेंगे तो सभी लोग जो है जब भी आप लोग उसमें वीडियो हो जाएगा तुसके बाद आप लोग उसमें चैड जरूर कीजिएगा अब बताएए कि किसको किसको क्या क्या पूछना है एक सेकेंड वास आई सिती बनाने दीजिए पहले आप लोग सामने दीखने का दर्सन देने का दर्सन देने वाला कंडिशन आप लोग बनाए हैं भाई आजाओ मेरे और संस्कित की क्लास के लिए जो लोग अभी पूछ रहे हैं अभी आज तो क्लास चार बजे ही होगी और कल से अगर जो भी टाइम आप पूछ आए उस टाइम पर आप लोग देख लिए हिंदी का हो संस्कित का हो आप जिसके लिए भी वहाँ पर मैसेस करोगे वो सारे चैट चैट करोगे चैट क्या कमेंट भूल जाते हैं कमेंट करोगे तो उसमें मिल लिएगा ठीक चलो भाई आजाओ विद्वकों में बैठ करके इसी पर कर रहा था जोपी लगा पूर तो पी तुर तो पी मारी बाल सा गुण रहे हैं मारा तो पी तता नहीं कहां चला गया है कि छोड़ी अटाव है कि ठीक है तो अब देख लिए सभी लोग हो गया कि जना कर देते हैं तो अब हो गया दर्संदी अच्छा नहीं आ रहा है और टो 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 बाल कैसा है कि चले बहुत अच्छा है कि ओके जब भी आपको के तब भी हो जाएगा ठीक है और आप उस पे जो भी बोलना उस पर जाके ज़रू बोलो ठीक ठंडी बहुत है ना बहुत ज्यादा ठंडी यह सब ओड करके यह पूरा ओड करके ब्लैंकेट वे बैठे थे थे कि बहुत बहुत धन्यवाब वेलकम आई इसमान भावा दीग दीजाई भावा चरीज़वेशशी भाव किर्तिमान भावा घृव को अमी आई इसमान भावाक कल्यान मस तो जोब लायक नहीं करते हो लाइक कर दें जो लोग सेर कर दें और जब क्लास ओबर हो जाएगा तक पूराने वीडियो की नीचे जा करके सभी लोग जा करके कमैंट किया किजिए पूराने वीडियो कं Index करते हैं तभी क्या था प्रलय का विलोम यहीं था श्रिष्टी नहीं होता तो अभौकं के अर्थ में कि अभ्षान स्कों यूज करते हैं। यहां पर एक प्रलय है कच्छा को लाइक कर दे, हाँ, धन्यवाद, धन्यवाद, अभी देखिए, हिंदी बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ाए हैं, लेकिन फिर भी हिंदी का इतना तोड़ी है कि अभी हिंदी नहीं जानते हैं, अभी देदेदेदे उसमें हम और जब एक एक आपसं तक उसके गहरा सब्सक्राइब उतर करके बताते हैं, अभी इसमें हम सोच रहे हैं, पहले कुछ कुछ कराएं, ताकि आप लोगों का पहले हमार साथ जुडा बन जा हिंदी वालों का, जो संस्क्रित वाले हैं, उनको समझ में आ रहा होगा, वह बहुत अच्छे से आएगा, हिंदी बन जा नीचे कमेंट देख लेना, जिस पर सबसे अधिक होगा, वहीं होगा, या तो एक बज़े या तो चार बज़े यही दोनों में सही कलास चलेंगे, और वैसे हमको लगना भी एक बज़े चलेगा, जब तक कि कुछ लोग और भी नहीं कमेंट करेंगे, ठेक, अब हावा के अ अच्छा, आप कानपूर से हैं, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, जब मैं अव्याई भाव समास पढ़ा रहा था तो उसमें मैं बोला था, कि अव्यायम विभग समीप सम्रिद्य इर्धी, उसमें एक आया था, उसी वाले से लेके आया गया है, ठेक, जिसमें व्रिद् कख सम्रिद्ध विह, जिसमें कते है राक्षे, अवन्ती उसके अर्थ में लिया जाता है, ठेक है तो सब चला जाए फिर अब हाँ आजय कुमार बर्मा सुप्रिया चतरवेदी सोनिका सिंग कमल किशोर यम के यम जितेंद्र पायन कारड़ वाले साभी प्रचार भी लगा दिये है चले बहुत सही ठीक है राजु चोहान मिनाक्षी भारती और किसी का मेसेज नहीं दिखाई दे रहा नया नाम कोई नहीं है वणिमा सिंग चलिए लखनव से हैं जो लोग फर्स क्लास लिए हैं बहुत अच्छा हिंदी की इसलिए करना कि हिंदी की कुछ क्लासे जो है संडे को दिन भी चिला जो लोग बाहर चाते हैं उनका थ्वासा रहें क्लास में देखें तो उनको एक जुडा होगा पता चलेगा और जो लोग रिकॉर्डिंग देखते हैं वो भी अच्छी बात है संस्कीट के हिंदी की दोने क्लासेस मारे द्वारा दी जाएंगी आप लोग वस उसको नीचे कमेंट गहल जरूर कीजेगा पवन कुमार गुपता तSteven तो अभवह से शेशन को अब आप करेंगे, मिलेंगे सीधे चार बजाए क्लास में, हाँ, चार बजाए क्लास में चलिए मिलते हैं, थ्यांसरवाचिंग, जैहिंद, सरवेखवनतु शुखिनाः, सरवेशंतु लिरामयाः, सरवेखद्राणि पश्यांतु मापकस्चिद दुख भाग भवेत जिसका नाम नहीं लिए हैं ओ लोग नाम